दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में वायु गुणवत्ता अभी भी खराब श्रेणी में बरकरार है। ज्यादातर इलाके ऐसे हैं जिन इलाकों का AQI लेवल 400 के पार पहुंच चुका है। सुबह के वक्त विजिबिलिटी बेहद कम नजर आई और सड़कों पर धुंध ही धुंध देखने को मिली।
लेकिन उससे पहले ही दिल्ली का हाल जो है प्रदूषण से बुरा हो चुका है और दिल्ली के कई ऐसे इलाके जहां का AQI लेवल अभी भी दिल्ली वालों को डरा रहा है, यानी रेड जोन में पहुंच चुका है और बरकरार है। सुबह के वक्त अगर दिल्ली के कुछ इलाकों की बात करें तो वहां का AQI लेवल भी 400 के ऊपर दर्ज किया जा रहा है, जो पूरे दिन इसमें बढ़ोतरी ही दर्ज की जाएगी, यानी इसमें कमी होने का कोई भी गुंजाइश नहीं है। अगर सुबह के वक्त कुछ इलाकों की बात करें, अगर हम दिखाएं आपको तो देखिए दिल्ली में किस प्रकार से धुंध छाई हुई है और जो बिल्डिंग्स हैं कुछ मीटर की दूरी पे वो भी धुंधली नजर आएगी। ऐसे में जो वाहन चलते हैं दिल्ली के अंदर सुबह के वक्त वो ज़्यादातर उनके जो लाइट्स है वो ऑन नज़र आएंगे, क्योंकि विजिबिलिटी कम हो जाती है, जिसकी वजह से ये जो गाड़ियों के जो लाइट है वो ऑन होते हैं। हालांकि पहले के मुकाबले वाहनों का आवागमन भी राजधानी में कम हो चुका है, क्योंकि कई सारी पाबंदियां लगा दी गई हैं। B S three, B S four जैसे वाहनों पर जो है पाबंदियां हैं, जो तय अनुसार जो रूल के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट की तरफ से लगाए गए हैं। अब वहीं जो ट्रक हैं दिल्ली में वो पूरी तरीके से प्रतिबंध हो चुके हैं। एसेंशियल सर्विस को छोड़ दे तो बसों को प्रतिबंधित किया गया है। जो लगातार डीजल के जो वाहन हैं उन पर जो ट्रैफिक पुलिस है और जो दिल्ली सरकार द्वारा टीमें लगाई गई हैं वो लगातार रात भर नज़र बनाए हुए हैं। और कोशिश यही है कि दिल्ली में जो पॉल्यूशन है उसमें कमी लाई जाए, क्योंकि दिवाली सामने है और दिवाली में ऐसा माना जा रहा है कि हालांकि पटाखे बैन कर दिए गए हैं, उसके बाद भी लोग मानते नहीं हैं, जिसको लेकर दिवाली के बाद ही जो है ओ डी वन का जो फॉर्मूला है वो 13 से 20 तारीख के बीच में लगाया गया है। तो आप देखने वाली बात होगी कि आगे आने वाले समय में, क्योंकि पराली के भी कई मामले जो है आसपास के राज्यों में देखने को मिल रहे हैं, जिसको लेकर उसका असर जो है राजधानी पे पड़ता हुआ नजर आ रहा है। स्कूलों को भी बंद किया जा रहा है। तो अब देखने वाली बात होगी कि प्रदूषण से निजात दिल्ली वालों को कब तक मिलती है। कैमरामैन पवन शर्मा के साथ मैं अजीत, total tv दिल्ली।